हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कुकर सीटी किचन, आज मैं आपको दो मिनट में बनने वाले ब्राउन शुगर सिनिमन टोस्ट की रेश्पी बताऊंगी टोस्ट बनाने के लिए हमें चाहिए दो ब्रेड के स्लाइस, चार छोटे चम्मच ब्राउन शुगर, सिनिमन यानी दालचीनी का पॉडर, एक बटा चार चम्मच, दो चम्मच बटर टोस्ट बनाने के लिए सबसे पहले हम मिक्स्चर त्यार करेंगे मिक्स्चर बनाने के लिए हम एक बॉल में डालेंगे बटर, बटर सॉफ्ट होना चाहिए अब इसमें हम डाल देंगे ब्राउन शुगर, सिनिमन पाउडर और इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ब्रेड पर लगाने के लिए मिक्स्चर त्यार है, अब इस मिक्स्चर को हम ब्रेड के स्लाइसीज पर दोनों तरफ लगाएंगे अब इस तरह से इस मिक्स्चर को लेकर आप ब्रेड पर दोनों तरफ इस तरह अच्छे से स्प्रेड कर ले यह देखिए, ब्रेड के दोनों स्लाइसिस पर दोनों तरफ हमने इस मिक्स्टर को लगा लिया है, अब इस ब्रेड को हम सेखेंगे टोस्ट बनाने के लिए हमने एक पैन को गरम किया है, अब हम ग्यास को श्लो कर देंगे और टोस्ट को दोनों तरफ से गोल्डन प्राउन होने तक सेक लेंगे टोस्ट को पलट दिया है अब इसी तरह से हम दूसरी तरफ से भी टोस्ट को सेक लेंगे इसमें हमने और कोई घी या तेल का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि हमने इसमें बटर डाला हुआ है अब इस टोस्ट को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से हम दूसरे तोस्ट को भी सेख लेंगे इसी तरह से दूसरा टोस्ट भी सेख लिया है अब हम गैस को आफ कर देंगे और इस टोस्ट को भी प्लेट में निकार लें ब्राउन शूगर सिनेमन टोस्ट सर्फ करने के लिए त्यार हैं आप भी ने जुरूर बनाईए यह बहुत ही टेस्टी ह होते हैं और दो मिनट में बन कर त्यार हो जाते हैं यह बच्चे बड़ो सबको बहुत पसंद आएंगे अगर आपको मेरी यह रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज इससे लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपने कमेंट्स और सजेशन्स भी दीजिए थ Thank you for watching